नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे फूल गोभी के डंठल की सब्जी। तो आलू के साथ ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो इसके लिए हमें लेना है फूल गोभी। इसके फूल को हम कट करके हटा लेंगे, इससे हम पराठे बना लेंगे, इसकी सब्जी या पकौड़ी बना सकते हैं। और इसके पीछे वाला जो भाग है ना, आज इसकी सब्जी हम बनाएँगे, जो ज़्यादातर लोग फेंक ही देते हैं, कुछ लोग ही इसका सब्जी बनाते हैं। तो इस तरह से हम इसके पीछे वाले पत्तों को हम हटा लेंगे और ये कोमल वाला जो है ना भाग, वही उसी का हम इस्तेमाल करेंगे। उसे भी हम चारों साइड से चाकू के हेल्प से छील लेंगे। जो भी उसका हार्ड पोर्शन है उसे हम छील के हटा लेंगे। इसका बीच का जो भाग है ना, सॉफ्ट सा, इसका रेशा भी निकाल लेंगे और इसको बीच बीच में कट कर लेंगे। तो ये इस तरह से हमें कट कर लेना है, इसी की सब्जी आज बनेगी। और इसी तरह से एक और दिखा देती हूँ, इसे भी हम इसी तरह से चारों साइड से छील के हटा लेंगे हार्ड वाला पोर्शन, और इसे हम कट कर लेंगे। और इसके बीचों बीच जो ये मोटा वाला जो डंठल होता है तो उसकी भी सब्जी बनाएँगे। तो इससे चारों साइड जो कड़ा वाला भाग है, जो हार्ड वाला पोर्शन है, उसे हम छील के हटा देंगे और बीच वाला भाग का ही कट करेंगे। तो इसकी सब्जी जो है बिल्कुल गोभी की तरह ही टेस्ट लगता है और एक बार ट्राई करना बनता है। तो इसे भी हम इसी तरह से छील लेंगे और इसके सॉफ्ट वाले भाग को बारीक बारीक कट कर लेंगे। तो इस तरह से हम सभी को जितना भी बनाना है कट कर लेंगे। और दो से तीन बड़े चम्मच सरसों तेल में थोड़ा सा जीरा, एक हरा मिर्च और एक बड़ा साइज़ का प्याज को हम कट करके फ्राई कर लेंगे। थोड़ा कलर चेंज हो जाएगा तो इसमें दो आलू डाल देंगे। दो आलू को भी छील के हम कट कर लेंगे और इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। साथ में एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल करके इसे भी साथ साथ में फ्राई कर लेंगे, हम भून लेंगे। तो इस तरह से हम फिर इसमें डालेंगे हम आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। और एक चम्मच हम धनिया पाउडर और इसमें जीरा पाउडर डाल देंगे और साथ में एक बड़ा टमाटर डाल देंगे, इसे भी बारीक कट कर लेंगे हम और इसे भी हम भून लेंगे। सब्जी बनाने का प्रोसेस बिल्कुल वही है। साथ में टेस्ट के अनुसार हम नमक डाल लेंगे और इस तरह से इसे हम भून लेंगे।
अब इसमें जो हमारा गोभी का डंठल है, इसे हम इसी तरह से डाल देंगे हम इसको और इसे हम अच्छी तरह से पहले भून लेंगे। अब मसालों के साथ इसे भी भून लेंगे हम। इसे हम एक से दो मिनट तक इसी मसालों के साथ भून लेना है हमें। ये अच्छी तरह से भून गया है, दो मिनट हो गया है। तो अब इसमें हम कश्मीरी लाल मिर्च एक छोटा चम्मच डाल देंगे और थोड़ा सा हम गरम मसाला डाल देंगे, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आ जाएगा। और अब ये हमारा मसाला सब्ज़ी सब भुन गया है। तो अब इसमें हम पानी डाल देंगे, क्योंकि इसे हमें पकाना भी अच्छी तरह से, आलू भी हमारा पकना है और ये गोभी का जो डंठल है उसे भी। तो इसे हम पानी डाल के इसे ढक देंगे और पाँच से छः मिनट तक इसे हम पकाएँगे। तो ये देखिए आलू थोड़ा सा भी और पकेगा। तो इसे हमें थोड़ा देर और पकाना है, दो से तीन मिनट। थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और इसे हम फिर ढक देंगे। और दो से तीन मिनट के बाद हमारी सब्ज़ी जो है बन करके रेडी हो गई है। ये सब्ज़ी देखिए बिल्कुल लटपट सब्ज़ी है, ज़्यादा रस नहीं है और इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट है दोस्तों। ये रोटी के साथ, चावल के साथ आराम से खा सकते हैं और इसकी सब्ज़ी बहुत ही बढ़िया बनती है। गोभी से ज़्यादा इस डंठल में फ़ायदा भी है और टेस्ट भी है। तो इस तरह से हम बनाएँगे आलू और गोभी के डंठल की sabji. Recipe अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें।